नमस्कार, रात के नौ बज रहे हैं। मैं राकेश शर्मा रूबरू हूं आपके बड़ी खबरों बड़ी अपडेट के साथ। आज पूरा दिन भर क्या चर्चा में विषय रहे हैं की बात करेंगे और इसके साथ ही तमाम घटनाक्रम की जानकारी आपके साथ इस बुलेटिन के माध्यम से साझा करेंगे। आप सभी हमारे साथ जुड़ रहे हैं और आप सभी का इस बुलेटिन में स्वागत है। बुलेटिन की शुरुआत हेडलाइन के साथ करते हैं। वोटिंग नियम को लेकर के बदलाव हुए हैं और किस तरह के बदलाव हैं, इसमें किस तरह के फैसले लिए गए हैं, उसका क्या प्रभाव अब आने वाले दिनों में देखने के लिए मिलेगा, क्योंकि विधानसभा के चुनाव होने वाले हैं और, और उन चुनावों से पहले वोटिंग नियमों को लेकर के क्या बदलाव हुआ है, ये आज बड़ी जानकारी, बड़ा अपडेट निकल करके सामने आया है। और इसके साथ ही पुलिस जवानों की बात करेंगे। पुलिस जवानों को हायर पे बैंड को लेकर के जो विचार विमर्श चल रहा था उसमें से क्या बात सामने आई है, इसकी भी जानकारी आपसे साझा करेंगे। JBT बनाम BED मामले में क्या अपडेट है ये साझा करेंगे, क्योंकि ये मामला लंबे समय से चर्चा में है और इस अब इस मामले में क्या अपडेट है इसकी जानकारी साझा करेंगे। बिजली बोर्ड की बात करेंगे। बिजली बोर्ड की BOD होने जा रही है और इसमें क्या फैसले लिए जा सकते हैं। BOD में बिजली बोर्ड के जो कर्मचारी हैं उन्हें क्या उम्मीदें हैं और किस तरह की ये जो अब मामले हैं, जो फैसले हैं वो निकल करके सामने आ सकते हैं, इसकी बात करेंगे। इसके साथ ही HRTC की बात करेंगे। NHM पर चर्चा करेंगे। NHM में विरोध के स्वर क्यों फूटे हुए हैं, क्या आ, मामला है जो निकल करके अब सामने आ रहा है, इसकी आ, बात करेंगे। इसके साथ ही डॉक्टरों के इंटरव्यू पर बात सामने आई है। डॉक्टरों के इंटरव्यू को लेकर के भी लगातार वॉक इन इंटरव्यू की बात जो है वो कही जा रही थी। अब इसमें जो तमाम तथ्य हैं वो साफ हो चुके हैं, किस तरह की अब ये रहेंगे वॉक इन इंटरव्यू, इसकी चर्चा करेंगे। इसके साथ ही आज नेता जो विपक्ष की हैं, जो अध्यक्ष हैं कांग्रेस की, उनका बड़ा बयान आया है भाजपा को लेकर के, इसकी चर्चा करेंगे। मानसून और कोविड की बात करेंगे। और बुलेटिन की शुरुआत फिलहाल कोरोना से करते हैं, क्योंकि आज फिर कोरोना के मामले एक बार सौ को पार कर गए हैं और इसके साथ ही आज जो एक्टिव मामले सौ के सामने आने के बाद 500 के पार पहुंच गए हैं। और इस समय अगर कोविड की आज की बात करें तो 105 कुल सक्रिय मामले सामने आए हैं और इसकी इनके सामने आने से जो संख्या है इस समय पूरे himachal में सक्रिय कोविड के मामलों की, वो एक बढ़ करके 500 के पार चली गई है। आज तीन हज़ार बयालीस सैंपल लिए गए थे और इसमें से 105 सक्रिय मामले पाए गए। इनमें से सबसे अधिक मामले जो है वो कांगड़ा जिला में सक्रिय मिले हैं। यहाँ पैंतालीस मामले आज सक्रिय पाए गए। इसके साथ ही चंबा में 10, मंडी में 12, हमीरपुर किन्नौर में पाँच पाँच मामले, कुल्लू में तीन, लाहौल स्पीति में चार, शिमला और सोलन में छः छः मामले, ऊना में तीन मामले जो हैं वो आज सक्रिय पाए गए हैं। इसके साथ ही मौसम की बात करें तो मानसून सक्रिय हो गया है himachal में और बरसात जो है वो शुरू हो चुकी है। आज कई जगहों पे बारिश हुई है और इसके साथ ही तापमान में भी भारी गिरावट जो है वो देखने के लिए मिली है। आज का जो अगर बारिश की बात करें तो आज सरका घाट में सबसे ज़्यादा बारिश रिकॉर्ड की गई है। यहाँ 109 एमएम बारिश हुई है। भोरंज में 100, सुजानपुर में चौरासी, बलद्वारा में बहत्तर, देहरा में चौवन और शिमला में 48 जो बारिश है आज एमएम बारिश आज हुई है। इसके साथ ही मौसम विभाग ने एडवाइजरी भी जारी की है। मौसम विभाग का कहना है कि जो बरसात अभी शुरू हुई है उससे भूस्खलन का खतरा हो चुका है और अब जो रास्ते हैं वो कहीं भी भूस्खलन की जद में आ सकते हैं, इसलिए तैयारियां जो है तमाम विभागों को करनी होंगी। इस तरह के निर्देश जो है वो मौसम विभाग की तरफ से दिए गए हैं। बात राष्ट्रपति चुनाव को लेकर के करते हैं। राष्ट्रपति पद की उम्मीदवार जो एनडीए की तरफ से उम्मीदवार हैं द्रौपदी मुर्मू himachal आ रही हैं। कल बद्दी में इनका जो कार्यक्रम है एक आयोजित होगा और इसमें तमाम जो विधायक और मुख्यमंत्री हैं इस कार्यक्रम में मौजूद रहेंगे। और इस दौरान द्रौपदी मुर्मू जो राष्ट्रपति की उम्मीदवार हैं अपने जानकारी अपने विषय की बात करेंगे। और इसके साथ ही भाजपा के जो तमाम विधायक हैं इस कार्यक्रम में मौजूद रहें, इसके लिए भी सभी को पत्र जारी कर दिए गए हैं। बात बिजली बोर्ड की करते हैं। बिजली बोर्ड में खाली पदों को लेकर के घमासान शुरू हो गया है। बिजली बोर्ड में सात कर्मचारी यूनियन ने बड़ा ऐतराज जताया है। कर्म कर्मचारी यूनियन का कहना है कि जो नए कार्यालय खोलने का फैसला किया गया है उससे आर्थिक तौर पे कहीं ना कहीं बोर्ड को नुकसान पहुंचेगा और इसका जो खामियाजा है वो आने वाली भर्तियों और जो पदोन्नति के रास्ते हैं उनमें देखने के लिए मिलेगा। इसके साथ ही पेंशन पर भी इसका असर पड़ेगा। बोर्ड को भर्तियां पहले करनी चाहिए, जो 7,500 पद पूरे प्रदेश भर में खाली हैं पहले उन्हें भरा जाना चाहिए और उसके बाद जो तमाम कार्यालय खोलने की घोषणाएं बोर्ड फिलहाल पूरे प्रदेश भर में कर रहा है उन कार्यालयों की तरफ बोर्ड को जाना चाहिए। कर्मचारी यूनियन का कहना है कि इन कार्यालयों को खोलने की वजह से लगभग 50 करोड़ के राजस्व का नुकसान बोर्ड को हर साल झेलना पड़ेगा।
इसके साथ ही बिजली बोर्ड की BOD की बात करते हैं। बिजली बोर्ड बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की ये एक बैठक जो है वो होने वाली है और इसमें बिजली बोर्ड से जुड़े हुए तमाम जो मसले हैं, कर्मचारियों का मसला है जो में से पंजाब की तर्ज पर हैं और इसके साथ ही जो अन्य तमाम मसले हैं ये सभी BOD में अब चर्चा में होंगे और ये कल जो है वो BOD आयोजित होने वाली है। और इसमें मुख्य तौर पे अगर जिन मसलों को लिया गया है इसमें उनकी बात करें तो सबसे पहला जो सर्विस कम, कमेटी की बैठक हुई थी उसमें जिन मसलों को प्रस्तावित किया गया था, पास किया गया था, वो सभी अब BOD में जाएंगे और BOD के फैसले के बाद इन्हें लागू मान लिया जाएगा। फिलहाल अगर बात करें तो कर्मचारी जो 2012 की तर्ज पर पे कमीशन की मांग कर रहे हैं, उनकी मांग को लेकर के BOD में बड़ी चर्चा होने वाली है और इससे अगर लागू किया जाता है तो प्रदेश भर के बिजली बोर्ड के जो कर्मचारी हैं उन्हें एक बड़ा लाभ मिलेगा जो पंजाब की तर्ज पर होगा और 2012 के बाद से इस लाभ की भरपाई जो है वो तमाम बिजली बोर्ड के कर्मचारियों को होगी। फिलहाल इसके अलावा जो दूसरा मस, बड़ा मसला इसमें है उसमें नॉन आईटीआई की पदोन्नति की बात कही जा रही है। जो नॉन आईटीआई भर्ती हुए हैं और उनके पदोन्नति की जो आयु सीमा 10 वर्ष की गई है उसे घटा करके 7 वर्ष किया जाना है। ये दूसरा बड़ा मसला इस बार BOD में चर्चा में रहने वाला है और इसके लिए जो प्रस्ताव है वो BOD में भेज दिया गया है। और इसके साथ ही 36 नए पद सृजित होने हैं बिजली बोर्ड में। इन 36 पदों को भरा जाना है। इसका रास्ता किस तरह से होगा और इसमें क्या प्रावधान होंगे, इसका भी फैसला कल सामने आ जाएगा, क्योंकि इसमें जो जो प्रावधान किए गए हैं कि जिन जगहों के लिए ये 36 पद सृजित हैं उनमें हाटकोटी, आंध्रा और नागोली जगह हैं जहां इन पदों को भरा जाना है। इस इन तीन मुख्य रूप से फैसलों पर चर्चा कल BOD बिजली बोर्ड की होनी है, उसमें होगी। और इसके साथ ही जो तमाम फैसले सर्विस कमेटी में लिए गए हैं जिसमें सब डिवीज़न और डिवीज़न स्तर के कार्यालय खोलने की बात कही गई है, इन आ, को भी अमली जामा जो है वो BOD में पहनाया जाएगा। बात राशन कार्ड की कर लेते हैं। राशन कार्ड के में के साथ आधार कार्ड का पंजीकरण अब ज़रूरी हो गया है और इसके लिए आने वाले दिनों में अभियान छेड़ा जाएगा। 15 जुलाई तक की तारीख खाद्य आपूर्ति निदेशालय की तरफ से तय कर दी गई है। 15 जुलाई तक जो राशन कार्ड हैं उनके साथ आधार कार्ड को जोड़ा जाएगा और इसके लिए घर घर जाकर के अभियान चलाया जाएगा। यानी जो परिवार डिपो तक नहीं आ सकते हैं या राशन की दुकान तक नहीं आ पाएंगे उनके लिए ये अभियान रहेगा। घर घर जाकर के जो डिपो होल्डर होंगे वो जानकारी देंगे। इसके साथ ही वो राशन कार्ड और आधार कार्ड को साथ में जोड़ेंगे। केवाईसी का ये क्रम रहेगा और इसमें चार रुपये प्रति परिवार के हिसाब से भुगतान जो है वो उपभोक्ता को करना होगा। इस संबंध में आज निर्देश जारी कर दिए गए हैं और पंद्रह जुलाई तक की तारीख तय की गई है, यानी पंद्रह जुलाई तक जो ये प्रावधान है इस पे अमल करना होगा और तमाम जो औपचारिकताएं पूरी करने के बाद इसे लागू कर दिया जाएगा। डॉक्टरों की बात करते हैं। डॉक्टरों के वॉक इन इंटरव्यू के लिए रास्ता साफ हो गया है और अब जो तमाम भर्तियां प्रदेश भर में डॉक्टरों की होनी है वो वॉक इन इंटरव्यू के माध्यम से होंगी और एक सौ छियालीस पद हैं जिन्हें भरने की बात कही जा रही है। ये एक सौ छियालीस जो पद है वो भरे जाएंगे और इसके साथ ही तीन सौ चौवन यानी साढ़े तीन सौ से ज़्यादा जो पद हैं वो नए सृजित होंगे डॉक्टरों के लिए और वॉक इन इंटरव्यू के आधार पर इन पदों को भरा जाएगा। और ये व्यवस्था इसलिए की जा रही है क्योंकि तमाम जो अस्पताल हैं वहाँ वैकेंसी थी जो डॉक्टरों की वो शून्य होती जा रही हैं और वहाँ अब डॉक्टरों की ज़रूरत जो है वो कम हो रही, कम महसूस हो रही है और इस वजह से वॉक इन इंटरव्यू की व्यवस्था जो है वो की गई है। और इसमें अभी फ़िलहाल एक सौ छियालीस पद भरे जाने हैं और इन पदों को लेकर के स्वास्थ्य सचिव अमिताभ अवस्थी ने हस्ताक्षर जो है वो फाइल पर कर दिए हैं और अब जो आगामी प्रक्रिया है वो शुरू कर दी जाएगी। बात एनएचएम की करते हैं। एनएचएम कर्मचारियों ने सरकार के खिलाफ जो मोर्चा है वो खोल दिया है और इसके साथ ही तमाम भर्ती और पदोन्नति नियमों में बदलाव ना करने को लेकर अमरण अनशन की धमकी दी है और इसके साथ ही एनएचएम का ये बड़ा विरोध सामने आया है क्योंकि एनएचएम के कर्मचारी लगातार पिछले काफ़ी समय से अपनी मांग उठा रहे हैं, अपनी मांगों को लेकर के अधिकारियों से मुलाकात करते रहे हैं। लेकिन अब ये जो बड़ा मामला जो है वो सामने आया है और इसमें भर्ती और पदोन्नति नियमों में बदलाव ना करने पर आमरण अनशन की बात एनएचएम की तरफ से कही जा रही है और इसके साथ ही एनएचएम फीमेल हेल्थ वर्कर ने सरकार को आरएनटी आरएनपी नियमों की अनदेखी का आरोप लगाया है। फीमेल हेल्थ वर्करों का भी आरोप है कि सरकार जो है वो भर्ती और पदोन्नति जो नियम तय किए गए हैं उनकी अनदेखी कर रही है। एनएचएम वर्कर्स को ना तो उतना वेतन मिल पा रहा है और ना ही जो नौकरी है उसमें तरजीह दी जा रही है। इसके साथ इनका कहना है कि दो हज़ार सत्रह से अब तक जितनी भी भर्तियां प्रदेश में हुई हैं उसमें जीएनएम और बीएससी नर्सिंग की छात्राओं को ही तरजीह दी गई है और इसके साथ ही जो अन्य हैं उनके लिए फ़िलहाल कोई ये जो मामला है वो सामने नहीं आया है। NHM के साथ ही जो जुड़ा हुआ एक और अन्य मसला है उस एएनएम का, उसमें भी ये जो विवाद है वो शुरू हो गया और एएनएम की भर्ती को लेकर के भी एएनएम की जो प्रशिक्षित हैं महिलाएँ वो भी विरोध पर उतर आई हैं। उनका कहना है भर्ती और पदोन्नति जो एएनएम के लिए भी नियम तय किए गए हैं उसमें भी बदलाव होना चाहिए और ये विवाद काफ़ी बड़ा हो गया है और इसमें आज बड़ा विरोध जो है वो देखने के लिए मिला। यानी NHM और एएनएम, हालांकि दोनों मसले अलग अलग हैं। NHM की बात करें तो NHM कर्मचारी अपनी मांगों को लेकर के लगातार आंदोलनरत हैं और सरकार के पास अपना पक्ष रखते रहे हैं। इन्हें आश्वासन भी मिला है और दोनों पक्षों की बात भी सरकार ने सुनी है और इनकी जो आगामी कदम है इन्हें लेकर के वो उठाने की व्यवस्था की जा रही है। और एएनएम की बात करें तो एएनएम का सीधा विरोध जो है वो भर्ती और पदोन्नति नियमों को लेकर के है। इनका कहना है कि जो सरकार भर्ती कर रही है उसमें इन्हें तरजीह नहीं दी जा रही है और इसका जो असर है वो इनका, इन्होंने जो कोर्स कर रखा है उस पर पड़ रहा है, क्योंकि इन्हें सरकारी कोटा फिलहाल नहीं मिल पा रहा है। ये बड़े विरोध की वजह बन गई है और इसमें इन्होंने अब अमर अनशन की जो बात है वो कही है। बात चुनावों की करते हैं, मतदान की जो आयु सीमा है उसमें बदलाव हुआ है, यानी अब 18 साल की आयु सीमा तो रहेगी, लेकिन चुनाव से ठीक एक महीने पहले जो युवक अपनी 18 साल की आयु को पूरा करेगा उसे भी मतदान का अधिकार मिल जाएगा। यानी विधानसभा चुनाव से ठीक एक महीना पहले अपने 18 साल पूरा करने वाला युवक एक महीने के बाद मतदान का अधिक अधिकारी होगा। हालांकि पूर्व में ऐसा नहीं होता था। 18 साल की आयु पूरी करने के बाद जो मतदान की आयु है, जो मतदान की आयु जो 18 साल निर्धारित की गई है उसमें बदलाव रहता था, देखने के लिए मिलता था। लेकिन अब एक महीना भी अगर 18 साल और एक महीने की भी आयु है तो जो युवक या युवती होगा वो मतदान के हकदार होंगे, मतदान कर पाएंगे। बात पुलिस पे बैंड, हायर पे बैंड की करते हैं। पे रिवीजन रूल संशोधन के चलते अब खुद ही इन पुलिस जवानों को जो लाभ है वो मिल जाएगा, क्योंकि 2015 से 17 तक के जवानों को हायर पे बैंड का लाभ मिला है। और इसमें अगर बात करें तो 20 अप्रैल 2022 को राज्य सरकार ने अधिसूचना जारी की थी। इसमें कांस्टेबल पद के लिए पे बैंड उनसठ सौ दस, दो हज़ार, बीस हज़ार दो सौ और ग्रेड पे उन्नीस, एक हज़ार नौ सौ थी और इसे बढ़ा करके दस हज़ार तीन सौ से चौंतीस हज़ार आठ सौ कर दिया गया था और ग्रेड पे जो है वो बत्तीस सौ कर दी गई थी। और इस अधिसूचना में ये कहा गया था कि एक एक दो हज़ार सोलह से इसे ये लागू की जाएगी, लेकिन पिछली तिथि आधार पर अकाउंट की जाएगी। और इसी अधिसूचना में पुलिस जवानों के लिए पे कमीशन ऑप्शन चुनने के लिए पंद्रह दिन का समय भी दिया गया था। यानी एक जनवरी 2015 के बाद जो नियुक्त कांस्टेबल इस लाभ के हकदार थे, लेकिन 2017 के बाद वालों को ये लाभ नहीं मिल पा रहा था। अब ये व्यवस्था की गई है कि ऑटोमेटिकली ही इनके खाते के साथ ये लाभ जुड़ जाएगा और तमाम जो प्रावधान हैं वो कर दिए गए हैं इसमें। और इसका जो लाभ है उसमें तीन जनवरी 2022 तक रेगुलर की बजाय इस तारीख सरकारी विभागों में पदों पर तैनात कर्मचारियों को भी इसका जो लाभ है वो मिला है और इसके साथ ही पुलिस जवानों को भी ये लाभ ऑटोमेटिकली जो 2017 बैच के हैं उन्हें भी ये लाभ अब मिल जाएगा। ये रास्ता जो है वो बिल्कुल साफ फिलहाल हो चुका है। बात JBT अगेंस्ट BEd की करते हैं और इस पर जो बड़ा विवाद JBT और BED को लेकर के है, अब फैसला 6 जुलाई को आ सकता है। हाई कोर्ट में जो इसमें सुनवाई चल रही है उसमें छः तारीख, छः जुलाई की तारीख तय हुई है। 6 जुलाई को इसमें सुनवाई होनी है और उसके बाद ये फैसला सामने आ सकता है कि जी, जी, JBT और BED को लेकर के जो विवाद चल रहा है उसका समाधान किस तरह से निकाला जाए, निकलता है। बात हाईकोर्ट की ही करते हैं और इसमें एक बड़ा जो अपडेट आज निकल करके सामने आया है, इसमें महिलाओं को 50 फीसदी छूट को लेकर के निजी बस ऑपरेटरों ने हाईकोर्ट में याचिका दायर की थी और इस याचिका की आज सुनवाई हुई है। याचिका की सुनवाई के दौरान हाईकोर्ट के न्यायाधीश तरलोक सिंह चौहान और न्यायाधीश सीबी बारोवालिया की खंडपीठ ने जो याचिका की सुनवाई की है और इसके साथ ही निजी बस ऑपरेटरों को फिलहाल कोई भी राहत इस मामले में नहीं दी गई है और सुनवाई के साथ ही इसमें जो अगली तारीख है वो तय कर दी गई है। अब सुनवाई अगली तारीख को होगी। जो निजी बस ऑपरेटर हैं उन्होंने आपत्ति जताई है कि जो 50 फीसदी किराया महिलाओं को छूट जो किराए में दी गई है वो किस आधार पर दी गई है, इसी को लेकर के बहस फिलहाल हाईकोर्ट में चल रही है। बात कांग्रेस प्रदेशाध्यक्ष प्रतिभा सिंह की करते हैं। कांग्रेस प्रदेशाध्यक्ष का एक जो बयान आजकल चर्चा में बना हुआ है उसे लेकर के आज प्रतिभा सिंह ने सफाई दी है। उनका कहना है कि गुडिया हत्याकांड जघन्य अपराध था और इसे लेकर के पूरे प्रदेश भर में रोष था और भाजपा ने थाना जला दिया था। इस जो मामला उस समय उजागर हुआ था, उन्होंने सीधे सीधे भाजपा पर आरोप लगाया है कि भाजपा ने थाना जला दिया था जब ये मामला सामने आया उसके बाद। और उन्होंने कहा कि मीडिया पर, उन्होंने सीधे तौर पे मीडिया पे ये बात कही है कि उनका जो बयान था, जिस संदर्भ में उन्होंने बयान दिया था, उसे तोड़ मरोड़ कर मीडिया में प्रस्तुत किया गया और इस बयान के जो पहलू जो वो कहना चाह रही थी, जो बात कहना चाह रही थी, उसका अलग मायने जो हैं वो निकाले गए। फिलहाल अभी तक के लिए इतना ही। मुझे राकेश शर्मा को इजाज़त दीजिए, आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार। बड़ी खबरों बड़ी अपडेट के लिए दिव्य हिमाचल के साथ बने रहें। जय हिंद।